दोस्तो जैसा कि आपको पता है कि हम आपके लिए धेर सारे रोज रोज नए नए गैजट लेकर आते हैं तो आज की इस यूड़ों में कुछ ऐसे ही आज़सम गैजट होने वाले हैं जो आपको बहतरीन लगेंगे देखने में तो शुरू करते हैं इस वीडियो को पहले नबर पर है कोलोप की मार्क प्रिंटर दोस्तो प्रिंटर तो आपने काफी सारे देख रखे होंगे और इस्तमाल भी किये होंगे लेकिन बात अगर ऐसे प्रिंटर की हो जो कि आपके हाथों में आसानी से फिट हो जाए तो ये प्रिंटर कुछ ऐसा ही होता है तो इसे पर बनाए गया है छोड़ी छोड़ी चीज़ों को प्रिंट करने के लिए जिन्हें कि आप कस्टमाइज कर सकते हैं अपने हिसाब से इसमें नीचे तरफ एक छोड़ा सा प्रिंट हैड लगा होता है जिसे कि आप इन्पूट देख सकते हैं अपने मोबाइल फोन से साथ ही द सम Vine नमबर पर है हेक्सा जो नॉर्मल सेघ रोबोड होते हैं उसको चलाने केलिए उसमें विल्थ लगा होना काफी जरुर्य होता है लेकिन कभी उबड़ खावर रास्ते होता है जहां विल्थ फेल हो जाते हैं ऐसे में इस्तमाल किया जा सकता है इस तरह के पर्ण को जो कि से आगी के तरब केमरा लगे होते हैं जो की आपको लाइफ डिखा सकते हैं और जहां यह रोबॉर्ट जाएगा उस से आप देख सकते हैं अपने मोबाई al is part पर साथ ही इसे कंट्रोल करना बहुत ही आसान रहता है क्योंकि यहां पर सारे कंट्रोल आपके फोन में देखने को मिल जाते हैं तीसरे नमर पर है Arial by Solar Breeze दोस्तो अगर आप Water Park गए हो तो क्या आपने कभी सोचा कि वहां के पानी को किस तरीके साप रखा जाता है दोस्तों वहाँ पर ट्राइ किया जाता है कुछ इस तरह की गैजट जो पानी में फिल्टर करने का काम करता है ये गैजट भी कुछ सही होता है जो की पानी के उपर खिराओने जैसा तेहलता है लेकिन इसके निचे की तरह filtration system लगा होता है जो की पानी को चानने का काम करता है लगातार जिससे की पानी धीमिते में साफ होता जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा तो इस गैजट बहुत डिपली क्लीन करता है आपके पूल को जिससे की पूल के उपर कुड़ा जमा होने का सवाल ही नहीं उड़ता चौते नमर पर है एर कोजी स्मार्ट पिलो दोस्तो जब बात हमारे बेडिंग का वर्ट के आ रही हो और उसमें पिलो का नाम ना है ऐसा हो ही नहीं सकता यानि निन्द आपकी कैसे भी हो रही हो इसमें पिलो का एक बहुत बड़ा रोल होता है तो अगर आपको भी नॉर्मल तक्ये में निन नहीं आदी तो इस्तमाल कर सकते हैं इस स्मार्ट पिलो का जो की बहतरीन फीचर के साथ आती है इसमें छोटे छोटे स्पिकर लगे होते हैं जब रात की समय आप इसमें सोएंगे तो हलका हलका लाइट म्यूजिक आपको सुनाई देगा वही आप पसंद का म्यूजिक भी इसमें सुन सकते हैं और या पिलो कनेक्टिविटी को भी सपोर्ट करता है और साथ ही इसमें आपको एक सेंसर भी मिल जाता है जिससे कि आपको अपने कमर में लगाना होता है जिससे कि आपके स्लिपिंग पोश्चर को डिटेक्ट करके आपके तक्ये के हाइट को उसे हिसाब से एड़ेस कर देता है तो कमाल कर रहे था इस तरीक गैजट सोने के लिए पांचवे नमर पर है आर वी आर बाइस पैरो दोस्तो अगर आपको ऐसा रोबोटिक गैजर चाहते हो जो कि आपको अच्छे से डिटेक्ट तो करे ही साथ ही उसका इस्तमाल आप अलग-अलग कामों में कर सके तो ये रोबोट कुछ ऐसा ही है अपने बेंड विल पर चलने मिल जाते हैं जिससे कि आप इसे प्रोग्राम कर सकते हैं उपर के शेक्षन को आप अपने हिसाब से कस्रमाइज कर सकते हैं जहां पर आप अलग-अलग तरीके के अटेच्मेंट यूज़ करके काम के लायक बना पाओगे तो काफी बहतरिन होता है ये गैजट बच्चों के हैं आप इस तरह के वॉच्च को जिसके डिस्प्ले कर रहती है यानि कि जब आप इसे पहनोगे तो आपको स्मार्ट वच्च वाली फिलिंग आने वाली है लेकिन यहां पर भी आपको वो सारे स्पोर्ट मोड दे रखrage होते हैं जिनका इस्वाल आप कर सकते हैं अतनी हर ए अक्टिविटी को ट्रैक करने के लिए कर्ब डिस्प्ले होनी की वज़े से यहां पर विए एंगल काफी ज़्यादा प्जबरदस्ट आता है जहां पर आप मोबाइल फोन पर आने वाली नोटिफिकेशन को देख सकते हैं तो वो कमाल की रहते हैं इस तरह का स्मार्ट वाच की डिस्प्ले होती है जहां पर आपको इसमें डिस्प्ले कब देखने को मिल जाएगी जिससे वीव एंगल काफी बेहतरिन होती है साथ ही इसमें एक मिलियन से भी ज्यादर कर सपोर्ट दे रखा होता है यानि कि डिस्प्ले पर वीडियो काफी बेहतरिन दिखने वाला है स जिसमें कनेक्टिविटी सपोर्ट भी बहतीन रहते हैं यहां पर आपको यूएसबी लेंड पोर्ट और एजडी माई पोर्ट वगरा देखने को मिल जाते हैं जिससे की आसानी से आप अपने मोनिटर को कंप्यूटर सिस्टम से अटेच करा सकते हैं तो कमाल कर रहता है इस त कर एक ऐसे रोबोट की जो की डांस करने के लिए बना हो तो यह साधा आप के लिए कोई नहीं बात हो दोस्तों यह एक तरह का ऐसा रोबोटिक स्टॉय होता है जो की खास और पर डांस करने के लिए ही बनाया गया है दोस्तों यह साइज में बेहत छोटा होता है जिससे की बच्चों को खेलने में काफी जादा मज़ा आता है। इसके आगे के तरब दो छोड़े छोड़े लाइटिंग लगे होती है। जो की डांस करते समय अलग-अलग expression देती है। वहीं ये अपने पैरों को मुझ करके अच्छे-च्छे मुझ दिखा सकता है। जो की काफी पसंद आएगा आपके बच्चों को। दोस्तों अगर आप चेयर की बात करते हैं तो सबसे जरूरी चीज रहती है। किसी भी चेयर में comfortable और normal जो भी चेयर मार्केट में मिलती है वो आपकी comfortable को ध्यान में रखते बनाई जाती है। लेकिन फिर भी काफी ज्यादा दिक्कत आ जाती है कभी कभी कुछ लोगों को तो आप ऐसी चेयर चाहते हैं जो कि आपके हिसाब से पुरी तरह बदल जाए तो ये एक चेयर कुछ उच ऐसी ही होती है। दोस्तो इसमें जो पार्स होते हैं वो पुरी तरह से adjustable बनाया गया जिसे कि आप अपने हिसाब से adjust कर पाएं इसमें हेड्रस लेकर काफी कुछ कर्स्रमाइज हो जाता है जो की बहुत ही ज्यादा बहते है इस्तमाल करने में तो इस तरह की चेयर का इस्तमाल आप लंबे समय तक बैठने के लिए कर सकते हैं साथ ही आफिस वगेरे में भी यह चेयर काफी बहतिन रहेगा तो हमारा आज के लास्ट ही गैजट है बर्गर बड़ी दोस्तों अगर आप बर्गर लव रहे हैं तो यह गैजट आपको काफी पसंद आएगा नौर्मल अगर आप बर्गर ख रहते हैं कि जब आप इस पर बर्गर को रख कर खाएंगे तो निचे से कोई भी सौस वगर बाहर नहीं आएगा जो कि कहीं ना कहीं आपकी बेहतरी तरीके से खाने को पेस्ट करता है साथ ही बर्गर खाने का मज़ा इस गैजट के साथ काफी जादा बढ़ जाता है क्योंक अपने नेक्स वीडियो पर